नमस्कार, नागपुर हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
Nagpur शहर में गुरुवार को कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या में फिर एक बार बढ़ोतरी देखी गई है। इसके साथ ही पुलिस दल में भी सत्रह पुलिस कर्मियों के गुरुवार को पॉजिटिव होने की जानकारी आई है। Nagpur शहर में पुलिसकर्मियों की पॉजिटिव होने का आंकड़ा चौसठ तक पहुंच गया है, जिसमें पांच अधिकारियों का भी समावेश है। हालांकि राहत की बात यह है कि इन सभी पुलिसकर्मियों को कोरोना के दोनों इंजेक्शन लग चुके हैं और ये सभी पुलिसकर्मी होम क्वारंटाइन हैं। Nagpur शहर में गुरुवार को दो हज़ार छियासी नए कोरोना पॉजिटिव सामने आए हैं, जिनमें से सत्रह पॉजिटिव मरीज पुलिस दल से संबंधित हैं। नए कोरोना पॉजिटिव पुलिसकर्मियों में सदर पुलिस थाना में तीन, गिट्टी खदान में एक, पारडी में एक, पुलिस मुख्यालय में चार, न्यू कामठी में दो, एमटी में एक, यशोधरा नगर में एक, प्रताप नगर में एक, जरीपटका में एक, वाड़ी में दो पुलिसकर्मियों का समावेश है। दिन भर लोगों के संपर्क में रहने के कारण पुलिसकर्मियों को अपनी ड्यूटी करनी पड़ती है, जिसके चलते ही वे आसानी से कोरोना संक्रमण की चपेट में आ रहे हैं। राज्य गृह मंत्रालय इस समस्या से निपटने का प्रयास कर रही है। हाल ही में विदर्भ टैक्सपेयर्स एसोसिएशन ने अध्यक्ष श्रवण कुमार मालू की अध्यक्षता में सभी कोविड दिशा निर्देश का पालन करते हुए कार्यकारिणी मंडल की सभा आयोजित की गई, जिसमें आगामी केंद्रीय बजट 2022-23 ने आम जनता व व्यापारियों की अपेक्षाओं पर विस्तृत चर्चा करते हुए सभी सदस्यों से सुझाव प्राप्त किए गए। सभी सदस्यों से आगामी बजट हेतु उपयुक्त सुझाव प्राप्त कर वीटीए ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण बजट पूर्व सुझाव ज्ञापन प्रेषित किया। वीटीए अध्यक्ष मालू ने जीएसटी के माध्यम से लगातार राजस्व बढ़ोतरी के लिए केंद्र सरकार को बधाई दी तथा ज्यादा से ज्यादा टैक्स पेयर्स को रिकॉर्ड पर लाने हेतु प्रत्यक्ष कर की दरों व स्लैब में आवश्यक सुधार लाने का सुझाव दिया, जिसके अंतर्गत आयकर की सीमा को चार लाख रुपए तय करना, इसी प्रकार पाँच से रुपए दस लाख तक दस प्रतिशत, दस लाख से बीस लाख रुपए तक पंद्रह प्रतिशत तथा बीस लाख रुपए से ऊपर पच्चीस प्रतिशत का सुझाव दिया गया। वीटीए ने साथ ही कॉर्पोरेट सामाजिक दायित्व को प्रोत्साहित करने के लिए इस प्रकार के खर्चों का आयकर में अनुमति देने तथा स्पेसिफाइड बांड निवेश की धारा चौपन इसी के तहत प्रत्येक दीर्घकालिक संपत्ति की बिक्री पर आर्थिक सीमा को पचास लाख रुपए से बढ़ाकर एक करोड़ रुपए करने का सुझाव दिया। महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रांत अध्यक्ष नाना पटोले के आदेश एवं Nagpur शहर जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष विकास ठाकरे के नेतृत्व में देवडिया कांग्रेस भवन में Nagpur जिले के प्रभारी वीरेंद्र जगताप ने भेंट दी। सर्वप्रथम प्रधान महासचिव डॉक्टर गजराज हटेवार, उपाध्यक्ष बडोपंत टेंभुर्णे, प्रोफेसर दिनेश बाना बाकोड़े, निखिल धांदे, डॉक्टर प्रकाश ढगे ने जगताप का स्वागत पुष्पगुच्छ तिरंगा दुपट्टा देकर किया। इसके पश्चात जगताप बैठक को प्रारंभ करते हुए Nagpur विधानसभा क्षेत्र के पूर्व, दक्षिण, मध्य के नौ ब्लॉक अध्यक्ष एवं उनके कार्यकारिणी से अलग बुलाकर ब्लॉक संबंधित चर्चा करके पार्टी को मजबूत बनाने को लेकर समीक्षा बैठक बुलाई।
आगामी मनपा चुनाव को देखते हुए पार्टी को मजबूत करने हेतु हर बूथ कमेटी, उनकी कार्यकारिणी, डिजिटल सदस्य पंजीकरण के बारे में चर्चा की गई। कांग्रेस पार्टी ने खुद के बल पर लड़ना चाहिए। सभी ब्लॉक अध्यक्ष ने बूथ की जानकारी जगताप को दी। चर्चा में ब्लॉक अध्यक्ष ज्ञानेश्वर ठाकरे, युवराज वैद्य, राजेश पौनीकर, प्रवीण गवरे, अब्दुल शकील, गोपाल पट्टम, मोतीराम मोहाड़ीकर आदि कांग्रेस कार्यकर्ता और पदाधिकारीगण उपस्थित थे। उपलवाड़ी एमआईडीसी के यावलकर फैक्ट्री के पीछे के रास्ते का सीमेंटीकरण और गंदे पानी की व्यवस्था करने के लिए विधायक चंद्रशेखर बावनकुले को ज्ञापन सौंपा गया। उपलवाड़ी एमआईडीसी Nagpur महानगर पालिका की सरहद से लगकर है। इस एमआईडीसी में छोटे बड़े उद्योग हैं। इस एमआईडीसी में काम करने वाले मजदूर ज्यादातर उत्तर Nagpur विधानसभा क्षेत्र के हैं। ये सड़क बहुत खराब होने से बारिश का पानी एक ही जगह पर रुका रहता है और इस रास्ते से रोज कर्मचारी अपने काम पर जाते हैं, तब इन्हें बहुत तकलीफ होती है। ये विषय शहर अध्यक्ष तथा विधायक प्रवीण दटके के सामने रखा गया तो उन्होंने कहा कि कामगारों के हित के लिए ये रास्ता जल्द से जल्द बनना चाहिए, इसलिए जल्द ही स्थानिक स्वराज्य संस्था के नवनिर्वाचित विधायक को पत्र लिखकर इस विषय से अवगत कराया गया। भाजपा कामगार आघाड़ी के अध्यक्ष भास्कर पराते ने भी सभी कामगारों की तरफ से विधायक बावनकुले को इस समस्या से अवगत कराया। विधायक ने आश्वासन दिया कि भाजपा कामगारों के हित के लिए सदैव तत्पर रहती है। जल्द ही ये रास्ता कामगारों के लिए और माल आवाजाही के लिए बनाऊंगा, ताकि इसके बाद कोई भी कामगारों को इस प्रकार की समस्या का सामना न करना पड़े। इस आशय के विचार बावनकुले ने व्यक्त किए। अखिल भारतीय मारवाड़ी महिला सम्मेलन Nagpur शाखा को प्रांतीय एकादश अधिवेशन शेगांव में शहरी शाखा का सर्वश्रेष्ठ प्रथम पुरस्कार मिला। शेगांव में आयोजित अखिल भारतीय मारवाड़ी महिला सम्मेलन महाराष्ट्र प्रांतीय एकादश अधिवेशन में Nagpur शाखा को अध्यक्ष शकुंतला अग्रवाल के मार्गदर्शन में अपने दो वर्षीय कार्यकाल के लिए प्रथम पुरस्कार प्राप्त हुआ। दो वर्षों में सभी 400 सदस्य एवं संपूर्ण कार्यकारिणी के अथक प्रयास का ही परिणाम ये प्रथम पुरस्कार रहा। पूर्व प्रांत अध्यक्षा शारदा लखोटिया, राष्ट्रीय सचिव रेखा लखोटिया, पश्चिमांचल प्रमुख रेखा राठी, दक्षिणांचल प्रमुख शारदा मेहाडिया, प्रांतीय अध्यक्ष डॉक्टर सरोज पसारी के हाथों सम्मानित होना एक अविस्मरणीय अनुभव रहा। सोने पे सुहागा तब हुआ जब प्रांत अध्यक्षा डॉक्टर सरोज पसारी को उनके मिली उपलब्धि ज्योतिष शास्त्र में डॉक्टरेट के लिए सम्मानित किया गया। शाखा को राष्ट्रीय स्तर पर तीन पुरस्कार प्राप्त हुए। कंपोस्ट खाद क्वीन माधुरी मोदी द्वितीय, वाक योग प्रतियोगिता सोनिया अग्रवाल द्वितीय, नेत्रदान में माया शर्मा तृतीय विजेता रही। सेल्फी विद गार्डन में वंदना अग्रवाल प्रथम व माधुरी मोदी द्वितीय स्थान पर रही। राष्ट्रीय बाल विकास पर्यावरण ड्राइंग पुरस्कार श्रेष्ठ अग्रवाल, निष्ठा एवं विधि अग्रवाल को मिला। हिमालय का नाम हिमालय कैसे पढ़ा, इस विषय पर निबंध के लिए आराध्या को तृतीय स्थान प्राप्त हुआ। आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार द्वारा विभिन्न प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। इसी श्रृंखला में रंगोली प्रतियोगिता का भी आयोजन किया गया है।
इस रंगोली प्रतियोगिता के संबंध में कलाकारों एवं सभी नागरिकों को अपनी प्रतिभा प्रदर्शित करने का अवसर प्रदान करने के लिए दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur द्वारा हाल ही में केंद्र सभागृह में रंगोली कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस कार्यशाला का उद्घाटन दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र के निदेशक डॉक्टर दीपक खिरडवार, उपनिदेशिका गौरी मराठे, सहायक निदेशक दीपक कुलकर्णी, मुख्य समन्वयक रोहिणी घरोटे तथा शनाया पखाले के द्वारा दीप प्रज्वलन कर किया गया। स्पर्धा में 45 कलाकारों ने सहभाग लेकर अपनी प्रतिभा का परिचय दिया। इसका वैशिष्ट्य ये रहा कि इसमें सात किन्नर कलाकार तथा नौ मानसिक दिव्यांग कलाकारों ने हिस्सा लेकर इस आयोजन का उद्देश्य सफल किया। तिरले कुणबी समाज लालगंज झाड़े चौक की पंचवार्षिक कार्यकारिणी का गठन हाल ही में किया गया। संचालक मंडल की आम सभा में पदाधिकारियों की निर्विरोध नियुक्ति की गई। इसमें अध्यक्ष के तौर पर सुरेश कोंगे तथा महासचिव पद पर सुरेश जिचकार की नियुक्ति की गई। उपाध्यक्ष पद पर डॉक्टर रामकृष्ण ताले तथा गोविंदराव ठाकरे, सहसचिव पद पर एकनाथ कालमे एवं ज्ञानेश्वर ठाकरे, संगठन सचिव पद पर प्रभाकर निघोट तथा सुनील ढेंगरे और कोषाध्यक्ष पद पर महादेव भोयर की नियुक्ति की गई है। सभा में समाज कार्यकारिणी के संचालक सुभाष गोतमारे, नगर सेवक दुनेश्वर पेठे, रमेश मोरणकर, रंगराव गिचोड़े, पुरुषोत्तम मुर्मे, प्रमोद घारपुरे, गणेश नाखले, भैया टाले, कैलाश वानखेड़े, नरेश बर्डे, बाबा ढोबले, वीरेंद्र गोतमारे प्रमुख रूप से उपस्थित थे। इस अवसर पर नवनियुक्त अध्यक्ष तथा महासचिव का पुष्पगुच्छ देकर नगर सेवक तथा समाज के दानदाता दुनेश्वर पेठे के हाथों सत्कार किया गया और बीड़गांव स्थित समाज की जगह पर जल्द से जल्द समाज भवन का निर्माण किया जाएगा, ऐसा प्रस्ताव भी सर्वसम्मति से पारित किया गया। बैंक ऑफ इंडिया आंचलिक कार्यालय Nagpur द्वारा विश्व हिंदी दिवस समारोह का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में आंचलिक कार्यालय के स्टाफ सदस्यों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। बैंक ऑफ इंडिया के प्रधान कार्यालय द्वारा अखिल भारतीय स्तर पर एक ऑनलाइन संगोष्ठी का भी आयोजन किया गया। इस संगोष्ठी में आंचलिक प्रबंधक महोदय संतोष एस एवं उप आंचलिक प्रबंधक रत्न कुमार चटर्जी, मुख्य प्रबंधक सुधाकर देशट्टीवार ने भी सहभागिता की थी। बैंक के स्टाफ सदस्यों को ये बताया गया कि इसी दिन सन 1975 में Nagpur शहर में पहला विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजित किया गया था। इस कार्यक्रम का उद्घाटन आंचलिक प्रबंधक संतोष एस ने किया। उन्होंने सभी स्टाफ सदस्यों से ये आग्रह किया कि हमें अपना संपूर्ण कार्य राष्ट्रभाषा हिंदी में करना चाहिए। आज हिंदी विश्व की सर्वाधिक बोली जाने वाली दूसरी भाषा बन चुकी है। इस मौके पर बैंक ऑफ इंडिया Nagpur अंचल की ओर से इस अवसर पर प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। आशु भाषण प्रतियोगिता में जजों के रूप में मुख्य प्रबंधक प्रसन्न तीर्थगिरिकर, मुख्य प्रबंधक विनय वर्मा एवं वरिष्ठ प्रबंधक सुरक्षा शशांक केकरे को नामित किया गया था। जीएच रायसोनी विश्वविद्यालय अमरावती तथा the Institute of Company Secretaries of India के प्रतिनिधियों द्वारा हाल ही में एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया। ये समझौता ज्ञापन इस आदेश के अनुरूप है जिसमें कंपनी सेक्रेटरी को स्नातकोत्तर पदवी से समकक्ष माना जाएगा।
जिसके अनुसार सीएस आचार्य पदवी के लिए पात्र होंगे। आईसीएसआई जीएच रायसोनी विश्वविद्यालय के शिक्षकों, शोधकर्ताओं तथा विद्यार्थियों के लिए निपुण प्रशिक्षण कार्यशालाओं का आयोजन होगा। जीएच रायसोनी विश्वविद्यालय भी सीएस सदस्यों को विश्वविद्यालय की महत्वपूर्ण कार्यकारी समितियों तथा शिक्षा परिषदों पर नियुक्त करेगा ताकि उनकी विषय निपुणता से विश्वविद्यालय को उपयुक्त मार्गदर्शन मिले। आईसीएसआई तथा जीएचआरयू अमरावती की संयुक्त पहल से शोध परियोजनाओं पर कार्य किया जाएगा ताकि दोनों को इसका लाभ मिले तथा राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय परिषदों को आयोजन करने में भी ये कदम मददगार साबित हो। एक साथ मिलकर दोनों विविध अभ्यासक्रमों को विकसित करेंगे। इसके व्यतिरिक्त प्रशिक्षक प्रशिक्षण तथा शिक्षक सामंजस्य पर भी कार्य किया जाएगा। इस समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर कार्यक्रम में जीएच रायसोनी विश्वविद्यालय अमरावती के अध्यक्ष सुनील रायसोनी, जीएचआरयू अमरावती के उपकुलगुरु डॉक्टर विनायक देशपांडे एवं सीएस सदस्यगण प्रमुखता से उपस्थित थे। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। लोकमंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल के वरिष्ठ सदस्य अनिल लिखितकर ने म्हालगी नगर स्थित स्वतंत्र संग्राम सेनानी कॉलोनी में खुद के जन्मदिन के अवसर पर 50 बुजुर्गों को शॉल एवं पांच प्रकार के फल देकर मनाया। ठंड के मौसम में शॉल पाकर बुजुर्ग बहुत आनंदित हुए। सभी ने लिखितकर को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं दी तथा उनके प्रति आभार व्यक्त किया। अक्सर जिनका जन्मदिन होता है उस व्यक्ति को शॉल, श्रीफल एवं गिफ्ट दिया जाता है, लेकिन यहाँ इसके विपरीत था। दूसरों से अलग इस जन्मदिन को देखते हुए प्रभाकर सवालाखे ने बुजुर्गों के प्रति अपने सामाजिक दायित्व का निर्वहन करते हुए बुजुर्गों को बैठने हेतु प्लास्टिक कुर्सियों के लिए पाँच हजार रुपए ज्येष्ठ नागरिक मंडल को दिए। लोकमंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल की ओर से सचिव डॉक्टर दीपक शेंडेकर ने अनिल लिखितकर को शॉल, श्रीफल एवं पुष्पगुच्छ देकर जन्मदिन की बहुत बधाई दी तथा सवा लाखे एवं लिखितकर परिवार के प्रति आभार भी व्यक्त किया। इस अवसर पर कैप्टन प्रभाकर विंचुरकर, तुषार लिखितकर, किशोर कहाते, नामदेव शिंगणे, वासुदेव खड़से, लक्ष्मीकांत जुमड़े, अरुण वानखेड़े, हेमराज मारसिंगे, रामकृष्ण रेवतकर, प्रमोद अंजनकर, ज्ञानेश्वर टोंगे, नरेंद्र आंभोरे, ज्ञानेश्वर कडू, विनोद विंचुरकर, भरत पटले, दिलीप गायकवाड़, चंद्रकांत पोहाणे, भास्कर गावंडे, विद्या डाबरे, शोभा कानफाड़े प्रमुखता से उपस्थित थे।
आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur, सांस्कृतिक मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा राजमाता जिजाऊ जयंती के अवसर पर दोपहर चार बजे जिजाऊ चरित्र माला का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम का प्रसारण दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur के फेसबुक लाइव पेज पर किया गया। इस कार्यक्रम का आनंद इक्यासी से अधिक दर्शकों ने लिया। इस सांस्कृतिक कार्यक्रम की प्रस्तुति रसिकरंज कला मंच कोल्हापुर के कलाकारों द्वारा दी गई। कार्यक्रम का प्रारंभ जिजाऊ वंदना से किया गया। इसके पश्चात आम्ही जिजाऊच्या मुली, किती गाऊ जिजाऊंच्या, गाते तुझी गाथा, माझ्या जिजाऊची पुण्याई, जय जय जिजाऊ, राजमाता वीरमाता, अंधार फार झाला आदि गीतों की मंत्रमुग्ध कर देने वाली प्रस्तुति दी गई। इसमें वेदा सोनुले, महेश सोनुले, वैदेही जाधव, शाहिर पाटिल, रणजीत बगुले, महेश सोनुले एवं सारंग सोनुले आदि गायक कलाकारों द्वारा गीतों की प्रस्तुति दी गई। ढोलक पर गुरुनाथ ढोले, सिंथेसाइजर पर प्रदीप चिरगे आदि कलाकारों ने विभिन्न वाद्य यंत्रों पर साथ संगत की। कार्यक्रम का संचालन प्रशांत आयरेकर द्वारा किया गया। मध्य Nagpur बंगाली पंचायतवारी में हजरत भोले शाह बाबा का सालाना उर्स मनाया गया। उर्स में Nagpur महानगर पालिका की गाइडलाइन को मद्देनजर रखते हुए अजमेरी ग्रुप द्वारा चादर पेश की गई। इस मौके पर मुख्य रूप से Nagpur युवक कांग्रेस के वसीम खान उपस्थित थे। वसीम खान ने बताया कि उर्स पिछले कुछ दिनों से चालू है, लेकिन कोरोना महामारी के चलते संदल की अनुमति नहीं मिली है। दरबार में रोज जायरीन व जरूरतमंदों के लिए खाना व हलवा पराठा बांटा जा रहा है व पार्सल दिया जा रहा है। अजमेरी ग्रुप के हाजी इरफान बनानी ने वसीम खान की दस्तरबंदी की व भोले शाह बाबा की मजार पर चादर पेश करके पूरे देश को कोरोना महामारी से मुक्त कराने की दुआ मांगी। इस मौके पर रफीक नाथनी, हाजी इरफान बनानी, हाजी आरिफ लांबा, यूनुस बनानी, कासिफ बॉस, अल्ताफ पाला, अशफाक वैरानी, सरफराज, सलीम भाई, इरफान मुजावर, वसीम आदि उपस्थित थे। बीते कई वर्षों से Nagpur Jaipur via Ajmer train Nagpur से हर प्रत्येक गुरुवार को जाती थी अथवा शुक्रवार की शाम को अजमेर से Nagpur वापस आती थी। कोरोना महामारी के दौरान लगे पूरे लॉकडाउन में सभी ट्रेनें प्रभावित हुई हैं, जिसमें इस ट्रेन को भी बंद कर दिया गया। अभी स्थिति सामान्य होने पर सभी ट्रेनों को शुरू कर दिया गया है, मगर इस ट्रेन को अभी तक शुरू नहीं किया गया है। साल भर लोग इससे आवागमन करते हैं और आने वाले महीने में अजमेर में उर्स होना है, जिससे विदर्भ, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ के कई शहरों से लोग Nagpur आकर प्रसिद्ध सूफी संत हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह व पुष्कर देवनगरी दर्शन करने जाते हैं और आते हैं। ट्रेन बंद होने से सभी को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। अल्पसंख्यक मोर्चा Nagpur शहर के माध्यम से मध्य Nagpur के विधायक विकास कुंभारे व मोहम्मद फारूक शेख के नेतृत्व में मोर्चे के पदाधिकारी अपर रेल प्रबंधक पीएस खैरकर से मिले और इस ट्रेन के बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी दी। मोर्चा के अध्यक्ष मोहम्मद फारूक शेख ने ये मांग की है कि इस ट्रेन को Nagpur, भोपाल, कोटा से अजमेर रूट दे और जनता के हित को देखते हुए चित्तौड़गढ़ होते हुए न चलाए, जिससे चार घंटे का समय बच सकता है।
माउली सेवा मित्र मंडल, पुलक मंच परिवार Nagpur, अमर स्वरूप फाउंडेशन द्वारा नक्सल प्रभावित क्षेत्र गढ़चिरौली जिले के पेरामिली ग्राम में साड़ी, कंबल, शैक्षणिक वस्तुएं, खेलकूद के उपकरण, नाश्ता, साबुन आदि का वितरण किया गया। पेरामिली ग्राम में पुलिस विभाग के राजेश जाधव ने सभी का स्वागत किया और चाय तथा नाश्ते की व्यवस्था की। छोटे बच्चों को नए वस्त्र दिए गए। कार्यक्रम में उपस्थित सभी चेहरों पर खुशनुमा माहौल था। Nagpur से गए प्रतिनिधियों ने 45 नक्सलग्रस्त ग्रामीणों को भेंट दी। इस कार्य को पुलिस विभाग का पूर्ण सहयोग प्राप्त हुआ। कार्यक्रम में राजीव वरंभे, मोहिनी देशपांडे, राजेश पदलमवार, पल्लवी कोरटकर, कांचन भालेकर, संदीप तिजारे, डॉक्टर बाल बुधे, मनोज चावरे, श्यामला मस्के, नलिनी वंजारी, सुहास खरे, सुरेंद्र खरे, अंकित गायकवाड़, मनोज बंड, शरद मचाले, अर्चना कोट्टेवार का सहयोग प्राप्त हुआ। एसएसडी सेवा मिशन और Swami Dayanand social welfare foundation Sana foundation की ओर से सुखधाम येरला हनुमान मंदिर गोधनी में निःशुल्क स्वास्थ्य एवं टीकाकरण शिविर का आयोजन किया गया। स्वास्थ्य शिविर में अपने मार्गदर्शन में डॉक्टर राम थारवानी ने कहा कि मौसम के बदलते रूप को देखते हुए सतर्क रहना अत्यंत आवश्यक है। बीमारियों से निजात पाने के लिए खान पान, साफ सफाई का विशेष ख्याल रखना चाहिए। लापरवाही की वजह से काफी बीमारियां तेजी से फैल रही है। सेवा कर्म दान धर्म मोटो पर अमल करते हुए मिशन की ओर से परिसर में पिछले अनेक वर्षों से शिविर का निःशुल्क आयोजन किया जा रहा है। शिविर में वरिष्ठ समाज सेवी दादा घनश्याम दास कुकरेजा, दर्शन थारवानी, सना केवल रामानी, अश्विनी डोंगरे, पूजा मेरियानी समर्थ, प्रदीप बालानी का विशेष सहयोग रहा। चिकित्सकों ने जांच के पश्चात मरीजों को उचित परामर्श दिया। दोनों शिविरों का छह सौ तिहत्तर लोगों ने लाभ लिया। नैना, कोमल, रक्षंदा, ईशा, रिंकू, पूनम, रिक्षिका, सीमा, अंकित आदि का महत्वपूर्ण योगदान रहा। Nagpur जिले की बेहतरीन युवा शटलर मालविका बंसोड़ ने इंडिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में बड़ा उलटफेर कर दिया है। 20 साल के इस खिलाड़ी ने दिग्गज खिलाड़ी साइना नेहवाल को 21-17, 21-9 से करारी शिकस्त देते हुए महज 34 मिनट में मुकाबला जीतने में कामयाबी पाई है। इंडिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में कुछ ऐसा हो गया जिसकी उम्मीद शायद ही किसी ने की हो। साइना नेहवाल 20 साल की इस खिलाड़ी के सामने टिक ना सकी और महज 34 मिनट में हारकर इंडियन ओपन से बाहर हो गई। इस मैच की शुरुआत से पहले कोई भी ये जान इस मैच की शुरुआत से पहले कोई भी ये नहीं कह सकता था कि युवा खिलाड़ी लंदन ओलंपिक की ब्रॉन्ज मेडलिस्ट को इतनी आसानी से हरा देगी, लेकिन खेल में कब क्या हो जाए इसका अंदाजा कोई नहीं लगा सकता। वैसे कागज पर देखे तो साइना नेहवाल और मालविका बंसोड़ की कोई टक्कर ही नजर नहीं आती है। जहां साइना इस समय 25वें नंबर पर है, वहीं ये 20 साल की लड़की अपने करियर की शुरुआती दौर में है और फिलहाल रैंकिंग में 111वें नंबर पर है। लेकिन फिर भी साइना नेहवाल को शिकस्त देने में उन्हें कामयाबी मिली, जो काबिले तारीफ है।
पहली बार दिव्यांगों द्वारा बनाए गए एक अद्भुत show mister and miss Swadeshi India का आयोजन किया जा रहा है। इसकी जानकारी देने के लिए Nagpur में पत्र परिषद आयोजित की गई थी। इस दौरान मॉम्स प्रोडक्शन के डायरेक्टर सनी फ्रांसिस ने शो के बारे में जानकारी दी। दुनिया की नजरों में आज तक हमेशा दिव्यांग शब्द सुनते ही लोगों के दिमाग में एक छवि बनी हुई है कि ये तो सिर्फ दूसरों पर और समाज पर निर्भर होते हैं, पर देश में पहली बार Nagpur के दिव्यांगों ने मिलकर एक शो ऑर्गेनाइज किया है। देश का पहला ऐसा शो जिसमें होने वाली हर एक चीज सब कुछ एक दिव्यांग संभालेगा और इस शो का नाम mister and miss Swadeshi India है। इस शो में मुख्य रूप से मॉम्स प्रोडक्शन के निर्माता मिस्टर सनी फ्रांसिस का सहयोग मिला है। Mister and miss Swadeshi India के इस शो के माध्यम से वो खुद तो आत्मनिर्भर बन रहे हैं, साथ ही समाज के लिए भी एक मिसाल कायम कर रहे हैं। इस शो के माध्यम से भारत के दिव्यांगों के लिए एक नई राह मिलेगी आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ने की। इस आशय के विचार मान्यवरों ने व्यक्त किए। इस दौरान बड़ी संख्या में दिव्यांगगण उपस्थित थे। Nagpur जिले में गुरुवार को कोरोना के नए केसेस की संख्या 2000 को पार कर गई। जिले में एक दिन में तेरह हजार छह सौ तिरानवे सैंपलों की जांच में दो हजार छियासी नए पॉजिटिव पाए गए हैं। इनमें Nagpur शहर के एक हजार पाँच सौ नवासी मरीज, Nagpur ग्रामीण के चार सौ चौंतीस मरीज तथा Nagpur जिले के बाहर के तिरसठ मरीजों का समावेश है। इस माह में एक दिन में पाए गए कोरोना पॉजिटिव मरीजों का ये सबसे बड़ा आंकड़ा है। इस कारण जिला प्रशासन ने इसे गंभीरता से लेते हुए आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की बैठक बुलाई। बैठक के दौरान जिलाधिकारी आर विमला ने पुलिस को निर्देश दिए कि सार्वजनिक स्थानों पर बिना मास्क के घूमने वालों के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जाए। कलेक्टर आर विमला ने जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, यातायात उपायुक्त सारंग आव्हाड, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक राहुल माकणीकर, पुलिस उप अधीक्षक प्रमोद लोखंडे, उप जिलाधिकारी विजय बनकर, जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर दीपक सेलोकर से मुलाकात की। इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज से बीडी सोनवणे, डॉक्टर सागर पांडे, जिला आपदा प्रबंधन अधिकारी अंकुश गावंडे सहित स्वास्थ्य व्यवस्था के कई वरिष्ठ अधिकारी मौजूद थे। जिलाधिकारी ने कहा कि बाजार की भीड़ को नियंत्रित करने के लिए नागरिकों को स्वानुशासन का प्रयोग करना होगा। Nagpur जिले के कई गांवों में बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि जैसी प्राकृतिक आपदाएं आई है। पशुपालन, दुग्ध व्यवसाय विकास, खेल एवं युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने गुरुवार को प्रभावित क्षेत्रों का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने इस प्राकृतिक आपदा में मृत लोगों के परिजनों को चार लाख रुपए की आर्थिक मदद घोषित। उन्होंने पहली बार Nagpur तालुका के बोखरा गांव का दौरा किया और हेमंत रोशन निवते के परिवार से मुलाकात की। पशुपालन मंत्री सुनील केदार ने मृतक के परिजनों को चार लाख रुपए देने की घोषणा की। उन्होंने समूह विकास अधिकारी एवं तहसीलदार को सरकारी योजना से गौशाला स्वीकृत करने के निर्देश दिए। उन्होंने पुलिस विभाग को तत्काल कार्रवाई करने के भी निर्देश दिए। जिले में लगभग सात हजार चार सौ इकतीस हेक्टेयर क्षेत्र में कपास, गेहूं, चना, अरहर, मूंगफली, सब्जियां, संतरा और टमाटर को नुकसान पहुंचा है। शुरुआती अनुमान के मुताबिक खाता धारकों की संख्या आठ हजार तीन सौ चौंतीस है। बेमौसम बारिश ने तुअर को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया है और डेढ़ हजार हेक्टेयर से अधिक को नुकसान पहुंचाया है। इस दौरे में मंत्री केदार ने Nagpur के बोखारा, गुमथला, बैलवाड़ा, कामठी तहसील की गुमथी, लोनखैरी, सावनेर तहसील के दहेगांव रंगारी आदि गांवों में अतिवृष्टि से हुए नुकसान का जायजा लिया।
तो नागपुर हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।